राजस्थान में मिट्टियों के प्रकार। राजस्थान के कौन कौन से क्षेत्र में कौन कौन सी मिट्टी पाई जाती है, इसको हम इस वीडियो में बताएँगे। तो राजस्थान के अरावली पर्वतमाला के पश्चिम में समस्त जिलों में रेगिस्तान पाया जाता है, जिसको मरुस्थलीय या सीरोजम या भूरी रेतीली मृदा कहते हैं। इसके अलावा कुछ इलाकों में, कुछ जिलों के कुछ इलाकों में जैसे लवणीय मृदा लवणीय मृदा पाई जाती है। बाड़मेर, जालौर, हनुमानगढ़ और चूरू के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। फिर है भूरी कछारी मिट्टी। भूरी कछारी मिट्टी गंगानगर, हनुमानगढ़, अलवर, भरतपुर के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। फिर है लाल पीली मिट्टी। तो लाल पीली मिट्टी सिरोही, जालौर, सवाई माधोपुर, करौली और अजमेर, ये पाँच जिलों के क्षेत्र है। सवाई माधोपुर, करौली, अजमेर, सिरोही, जालौर, यहाँ पर लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। फिर काली मिट्टी के क्षेत्र कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, यहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है। और लाल दोमट मिट्टी के क्षेत्र या लो लोमी मिट्टी के क्षेत्र, तो लाल मिट्टी के क्षेत्र उदयपुर, भीलवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। और लाल मिट्टी और काली मिट्टी के बीच का जो क्षेत्र है उसमें पाई जाती है लाल काली मिट्टी का मिश्रण। तो भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। अब देखें तो पीली मिट्टी, यानी कि पीली भूरी मिट्टी सिर्फ पाई जाती है टोंक और टोंक के आसपास का जिला है, जैसे अजमेर और सवाई माधोपुर।
अजमेर, सवाई माधोपुर, टोंक, इसमें पीली मिट्टी पाई जाती है, पीली भूरी मिट्टी। अब इन मिट्टी के प्रकारों के अलावा जहाँ पर पानी का बहाव है, उन क्षेत्रों में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी को कछारी मिट्टी भी कहते हैं। भीलवाड़ा, बूंदी, जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर, यहाँ के क्षेत्रों में, कुछ क्षेत्रों में जलोढ़ कछारी मिट्टी पाई जाती है। तो इसका हम आपको नक्शा भी दिखा, तो यहाँ देख सकते हैं, ये राजस्थान का नक्शा है। यह भूरी रेतीली कछारी मिट्टी है चार जिलों में। ये पूरा पूरा रेगिस्तान है। बाड़मेर और जालौर के कुछ कुछ क्षेत्रों में लवणीय मृदा और लवणीय मृदा यहाँ भी पाई जाती है, हनुमानगढ़ और चूरू में भी। लाल पीली मिट्टी सिरोही जालौर और लाल पीली मिट्टी करौली, सवाई माधोपुर, अजमेर। यहाँ पे काली मिट्टी का क्षेत्र है और ये लाल मिट्टी का क्षेत्र है। लाल मिट्टी काली मिट्टी के क्षेत्र के बीच का क्षेत्र ये लाल काली मिट्टी का मिश्रण हो जाएगा। और ये जलोढ़ मिट्टी के क्षेत्र है और ये वाला जो क्षेत्र है ये भूरी मिट्टी का क्षेत्र है, टोंक वाला। तो ये थे हमारे मिट्टी के प्रकार राजस्थान में।